हाय गाइस, आज आपका Saunitrabh चैनल में स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द होता क्या है? ऐसा कहा जाता है कि कम से कम शब्दों में अधिकाधिक भाव या विचार अभिव्यक्त करना अच्छे लेखक अथवा वक्ता का गुण है। इसके लिए ऐसे शब्दों का ज्ञान आवश्यक है जो विभिन्न वाक्यांशों या शब्द समूहों का अर्थ देते हों। ऐसे शब्दों के प्रयोग से हमारी कृति में कसावट आती है और अभिव्यक्ति प्रभावशाली होती है। इसीलिए हम आगे बढ़ते हुए पढ़ेंगे अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। सबसे पहले है छोटे आ से शुरू होने वाले शब्द। अनुचित बात के लिए आग्रह मतलब दुराग्रह। अंडे से जन्म लेने वाला अंडज, आकाश को चूमने वाला आकाश चुंबी, अपने देश से दूसरे देश में सामान जाना निर्यात, अपनी हत्या स्वयं करना आत्महत्या, अवसर के अनुसार बदल जाने वाला अवसरवादी, अच्छे चरित्र वाला सचरित्र, आज्ञा का पालन करने वाला आज्ञाकारी, अपने देश से दूसरे देश में सामान जाना निर्यात, अपनी हत्या स्वयं करना आत्महत्या, अत्यंत सुंदर स्त्री रूपसी, आकाश को चूमने वाला गगनचुंबी, आकाश में उड़ने वाला नभचर, आलोचना करने वाला आलो, आलोचक, आशा से अधिक आशातीत, आगे होने वाला भावी, आँखों के सामने प्रत्यक्ष, आँखों से परे परोक्ष, अपने परिवार के साथ सहपरिवार, आशा से अतीत या अधिक आशातीत, आकाश या गगन चूमने वाला आकाशचुंबी गगनचुंबी, आलोचना करने वाला आलोचक, आलोचना के योग्य आलोच्य, आया हुआ आगत, अवश्य होने वाला अवश्यभावी, अत्यधिक वृष्टि अतिवृष्टि, अपने बल पर निर्भर रहने वाला स्वावलंबी, अचानक हो जाने वाला आकस्मिक, आदि से अंत तक आद्योपांत, आगे का विचार करने वाला अग्रसोची, आढ़त का व्यापार करने वाला आढ़तिया, आवश्यकता से अधिक वर्षा अतिवृष्टि, अधिकार या कब्जे में आया हुआ अधिकृत, अन्य से संबंध न रखने वाला अनन्य, अभिनय करने वाला पुरुष अभिनेता, अभिनय करने वाली स्त्री अभिनेत्री, अच्छा बुरा समझने की शक्ति का अभाव अविवेक, अपने हिस्से या अंश के रूप में कुछ देना अंशदान, अनुकरण करने योग्य अनुकरणीय, आत्मा व परमात्मा का द्वैत मतलब अलग अलग होना न मानने वाला अद्वैतवादी, अल्प या कम वेतन भोगने वाला अल्प वेतन भोगी, अध्ययन का काम करने वाला अध्येता, अध्यापन का काम करने वाला अध्यापक, आग से झुलसा हुआ अनलदग्ध, अपने प्राण आप लेने वाला आत्मघाती, अर्थ या धन से संबंध रखने वाला आर्थिक, आदि से अंत तक आद्योपांत, आशा से अतीत आशातीत, आयोजन करने वाला व्यक्ति आयोजक, आशुलिपि या शॉर्ट हैंड जानने वाला लिपिक आशुलिपिक, अपनी इच्छा के अनुसार काम करने वाला इच्छाचारी, आड़ या पर्दे के लिए रथ या पालकी को ढकने वाला कपड़ा औहार, अपनी विवाहित पत्नी से उत्पन्न पुत्र औरस पुत्र, अपने कर्तव्य का निर्णय न करने वाला किंकर्तव्यविमूढ़, अधिक दिनों तक जीने वाला चिरंजीवी, अन्न को पचाने वाली जठर पेट की अग्नि जठराग्नि, अपनी झक अपनी झक या धुन में मस्त रहने वाला झक्की, आंवला या हर व बहेड़ा त्रिफला, अनुचित या बुरा आचरण करने वाला दुराचारी, अपराध और उन पर दंड देने के नियम निर्धारित करने वाला प्रश्न दंड संहिता, अभी अभी जन्म लेने वाला नवजात, आधे से अधिक लोगों की सम्मिलित एक राय बहुमत, अपना हित चाहने वाला स्वार्थी, अपनी इच्छा से दूसरों की सेवा करने वाला स्वयंसेवक, अपने देश से प्यार करने वाला देशभक्त, अपने देश के साथ विश्वासघात करने वाला देशद्रोही, अनुचित बात के लिए आग्रह दुराग्रह, आंख की बीमारी दृष्टिदोष, अपने पति के प्रति अनन्य अनुराग रखने वाली पतिव्रता, अपने पद से हटाया हुआ पदच्युत, अपने को पंडित मानने वाला पंडित ममने, आटा पीसने वाली स्त्री पीसनहारी, आंखों के समक्ष प्रत्यक्ष, आय से अधिक व्यर्थ खर्च करने वाला फिजूल खर्ची, आय व्यय लेन देन का लेखा करने वाला लेखाकार, अपने परिवार के साथ है जो सपरिवार, अपने ही बल पर निर्भर रहने वाला स्वावलंबी, अविवाहित लड़की कुमारी, अगहन और पूस में पड़ने वाली ऋतु हेमंत। अब है बड़ा ऊ से शुरू होने वाले शब्द। ऊपर कहा हुआ उपर्युक्त, ऊपर आने वाला श्वास उच्छ्वास, ऊपर की ओर जाने वाला ऊर्ध्वगामी, ऊपर की ओर बढ़ती हुई सांस ऊर्ध्वश्वास, उपचार या ऊपरी दिखावे के रूप में होने वाला औपचारिक, उच्च न्यायालय या न्यायाधीश न्यायमूर्ति, उपकार के प्रति किया गया उपकार प्रत्युपकार, ऊपर कहा गया उपर्युक्त, ऊपर लिखा गया ऊपर लिखित, उसी समय का तत्कालीन। अब है छोटी ई और बड़ी ई से शुरू होने वाले शब्द। ईश्वर में आस्था रखने वाला आस्तिक, ईश्वर पर विश्वास न रखने वाला नास्तिक, इतिहास का ज्ञाता ऐतिहासिक, इंद्रियों को जीतने वाला जितेंद्रिय, इंद्रियों की पहुँच से बाहर अतीन्द्रिय, इतिहास से संबंध रखने वाला ऐतिहासिक, ईश्वर में विश्वास रखने वाला आस्तिक, इंद्रियों को वश में करने वाला इंद्रियजीत, इंद्रियों पर किया जाने वाला वश इंद्रिया विग्रह, इतिहास को जानने वाला इतिहासज्ञ, इस लोक से संबंधित ऐसिक, इंद्रजाल करने वाला इंद्रजालिक, इंद्रियों से संबंधित ऐन्द्रिक, इस लोक से संबंध रखने वाला ऐहलौकिक, इतिहास से संबंधित ऐतिहासिक। अब है बड़े ऐ से शुरू होने वाले शब्द। एक ही समय में वर्तमान, समय सामयिक, एक स्थान से दूसरे स्थान को हटाया हुआ, स्थानांतरित, एक भाषा की लिखी हुई बात को दूसरी भाषा में लिखना या कहना अनुवाद, ऐसा व्रत जो मरने पर ही समाप्त हो आमरण व्रत, ऐसा ग्रहण जिसमें सूर्य चंद्र का पूरा बिंब ढक जाए खग्रास, ऐसा जो अंदर से खाली हो खोखला, ऐसा तर्क जो देखने पर ठीक प्रतीत होता हो किंतु वैसा न हो तर्काभास, एक व्यक्ति द्वारा चलाई जाने वाली शासन प्रणाली तानाशाही, एक राजनीतिक दल को छोड़कर दूसरे दल में शामिल होने वाला दल बदलू, एक देश से माल दूसरे देश में जाने की क्रिया निर्यात, ऐतिहासिक युग के पूर्व का प्रागैतिहासिक, एक महीने में होने वाला मासिक, एक ही जाति का सजातीय, एक ही समय में उत्पन्न होने वाला समकालीन, एक ही समय में वर्तमान समसामयिक, एक सप्ताह में होने वाला साप्ताहिक। अब है क से शुरू होने वाले शब्द। किसी पद का उम्मीदवार प्रत्याशी, कीर्तिमान पुरुष यशस्वी, कम खर्च करने वाला मितव्ययी, कम जानने वाला अल्पज्ञ, कम बोलने वाला मितभाषी, कठिनाई से समझने योग्य दुर्बोध, कल्पना से परे हो कल्पनातीत, किसी की हँसी उड़ाना उपहास, कुछ दिनों तक बने रहने वाला टिकाऊ, किसी बात को बढ़ा चढ़ाकर कहना अतिशयोक्ति, कठिनता से प्राप्त होने वाला दुर्लभ, किसी पद का उम्मीदवार प्रत्याशी, किसी विषय को विशेष रूप से जानने वाला विशेषज्ञ, किसी काम में दूसरे से बढ़ने की इच्छा या उद्योग स्पर्धा, क्रम के अनुसार यथाक्रम, कार्य करने वाला कार्यकर्ता, करने योग्य करणीय कर्तव्य, किसी कथा के अंतर्गत आने वाली दूसरी कथा अंतःकथा, कर या शुल्क का वह अंश जो किसी कारणवश अधिक से अधिक लिया जाता है अधिभार, किसी पक्ष का समर्थन करने वाला अधिवक्ता, किसी कार्यालय या विभाग का वह अधिकारी जो अपने अधीन कार्य करने वाले कर्मचारियों की निगरानी रखे, अधीक्षक, किसी सभा संस्था का प्रधान अध्यक्ष, किसी कार्य के लिए दी जाने वाली सहायता अनुदान, किसी मत या प्रस्ताव का समर्थन करने की क्रिया अनुमोदन, किसी व्यक्ति या सिद्धांत का समर्थन करने वाला अनुयायी, किसी कार्य को बार बार करना अभ्यास, किसी वस्तु का भीतरी भाग अभ्यंतर, किसी वस्तु को प्राप्त करने की तीव्र इच्छा अभिप्सा, किसी प्राणी को न मारना अहिंसा, किसी बात पर बार बार जोर देना आग्रह, किसी पात्र आदि के अंदर का स्थान जिसमें कोई चीज़ आ सके आयतन, किसी अवधि से संबंध रखने वाला आवधिक, किसी देश के वे निवासी जो पहले से वहाँ रहते रहे हैं आदिवासी, किसी चीज़ या बात की इच्छा रखने वाला इच्छुक, किन्हीं घटनाओं का कालक्रम से किया गया व्रत इतिव्रत, किसी नई चीज़ का बनाना इजाद या आविष्कार, किसी के बाद उसकी संपत्ति प्राप्त करने वाला उत्तराधिकारी, किसी एक पक्ष से संबंधित एक पक्षीय, कष्टों या कांटों से भरा हुआ कंटकाकीर्ण, किसी के उपहा उपकार को न मानने वाला कृतघ्न, किसी की कृपा से पूरी तरह संतुष्ट कृतार्थ, कारागार से संबंध रखने वाला कारागारिक, कार्य करने वाला व्यक्ति कार्यकर्ता, किन्हीं निश्चित कार्यों के लिए बनाई गई समिति कार्य समिति, क्रम के अनुसार क्रम अनुसार, किसी विचार निर्णय को कार्य रूप देना कार्यान्वयन, कुंती का पुत्र कौंतेय, किसी के घर की होने वाली तलाशी खाना तलाशी, किसी के इर्द गिर्द घेरा ढालने की क्रिया घेराबंदी, करुण स्वर में चिल्लाना चित्कार, किसी को सावधान करने के लिए कही जाने वाली बात चेतावनी, किसी वस्तु का चौथा भाग चतुर्थांश, किसी काम या व्यक्ति में छिद्र या दोष निकालने का कार्य छिद्रान्वेषण, कर्मचारियों आदि को छांट कर निकालने की क्रिया छंटनी, किसी भी बात को जानने की इच्छा जिज्ञासा, कुछ जानने या ज्ञान प्राप्त करने की चाह जिज्ञासा, किसी के संपूर्ण जीवन के कार्यों का विवरण जीवनचरित, कांटेदार झाड़ियों का समूह झाड़ झंखाड़, किसी ग्रंथ या रचना की टीका करने वाला टीकाकार, किराए पर चलने वाली मोटर गाड़ी टैक्सी, किसी पद अथवा सेवा से मुक्ति का पत्र त्यागपत्र, किसी भी पक्ष का समर्थन न करने वाला तटस्थ, कोई काम या पद छोड़ देने के लिए लिखा गया पत्र त्यागपत्र, कुछ निश्चित लंबाई का कपड़ा थान, किसी के पास रखी हुई दूसरे की वस्तु थाती, धरोहर या अमानत, कपड़ा साइन का व्यवसाय करने वाला दर्जी, किसी के साथ संबंध न रखने वाला निसंग, कही हुई बात को बार बार कहना पिष्टपेषण, किसी आरोप के उत्तर में किया जाने वाला आरोप प्रत्यारोप, किसी टूटी फूटी वस्तु का पुनर्निर्माण पुनर्निर्माण, किसी देवता पर चढ़ाने के लिए मारा जाने वाला पशु बलि, किसी पद पर जो पहले रहा हो भूतपूर्व, किसी बात का गूढ़ रहस्य जानने वाला मर्मज्ञ, किसी मत को मानने वाला मतानुयायी, कम खर्च कम खर्च करने वाला मितव्ययी, क्रम के अनुसार यथाक्रम, किसी विषय को विशेष रूप से जानने वाला विशेषज्ञ, किसी काम में दूसरों से बढ़ने की इच्छा स्पर्धा, कुछ खास शर्तों द्वारा कोई कार्य कराने का समझौता संविदा। अब है खा से शुरू होने वाले शब्द। खाने से बचा हुआ झूठा भोजन भोजन उच्छिष्ट, खाने योग्य पदार्थ खाद्य, खाने की इच्छा बुभुक्षा, खून से रंगा हुआ रक्त रंजित, खेलने का मैदान क्रीड़ा स्थल। नेक्स्ट है गा से शुरू होने वाले शब्द। गिरा हुआ पतित, गृह या घर बसाकर स्थिति या रहने वाला गृहस्थ, ग्राम का रहने वाला ग्रामीण, गोद लिया हुआ पुत्र दत्तक पुत्र, गोपों को घेरा बांधकर नाचने की क्रिया रास, गुरु के समीप रहने वाला विद्यार्थी अंतेवासी, गुण दोषों का विवेचन करने वाला आलोचक, गणित शास्त्र के जानकार गणितज्ञ, गंगा का पुत्र गांगेय, गृह या घर बसाकर रहने वाला गृहस्थ, गगन या आकाश चूमने वाला गगनचुंबी। नेक्स्ट है घास से शुरू होने वाले शब्द। घास छीलने वाला घसियारा, घूस लेने वाला या रिश्वत लेने वाला घूसखोर या रिश्वतखोर, घुलने योग्य पदार्थ घुलनशील, घृणा करने योग्य घृणास्पद, घूम फिरकर सौदा बेचने वाला फेरी वाला। नेक्स्ट है घा चा से शुरू होने वाले शब्द। चार वेदों को जानने वाला चतुर्वेदी, चार राहों वाला चौराहा, चेतन स्वरूप की माया चिद्विलास, चूहे फंसाने का पिंजड़ा चूहेदानी, चौथे दिन आने वाला ज्वर चौथिया, चारों ओर की सीमा चौहदी, चारों ओर जल से घिरा हुआ भूभाग टापू, चोरी छिपे चुंगी शुल्क आदि दिए बिना माल लाकर बेचने वाला तस्कर, चौपाइयों को बांधने का स्थान थान, चार मुखों वाला चतुरानन, चिंता में डूबा हुआ चिंतित, चुनाव में अपना मत देने की क्रिया मतदान। नेक्स्ट है छ से शुरू होने वाले शब्द। छिपे वेश में रहना छद्मवेश, छात्रों के रहने का स्थान छात्रावास, छः महीने के समय से संबंधित छमाही, छत में टांगने का शीशे का कमल या ग्लास जिसमें मोमबत्तियाँ जलती हों फानुस, छोटे कद का आदमी बौना, छह कोने वाली आकृति षटकोण, छः छः महीने पर होने वाला षाण्मासिक, छूत से फैलने वाला रोग संक्रामक, छह मुंहों वाला षडमुख या षडानन।
नेक्स्ट है जा से शुरू होने वाले शब्द, जो कभी न मरे अमर, जो पढ़ा लिखा न हो अपढ़ या अनपढ़, जो अक्षर पढ़ना लिखना जानता है साक्षर, जो दूसरों पर अत्याचार करे अत्याचारी, जो दिखाई न दे अदृश्य, जो कभी नष्ट न हो अनश्वर, जो उच्च कुल में उत्पन्न हुआ हो कुलीन, जो क्षमा के योग्य हो क्षम्य, जो कम बोलता हो मितभाषी, जो अधिक बोलता हो वाचाल, जो सब जगह व्याप्त हो सर्वव्यापक, जो देखने योग्य हो दर्शनीय, जो कुछ न करता हो अक्रमणीय, जो पुत्र गोद लिया हो दत्तक, जो मान सम्मान के योग्य हो माननीय, जो नष्ट न होने वाला हो अविनाशी, जो किसी का पक्ष न ले तटस्थ, जो परिचित न हो अपरिचित, जो स्थिर रहे स्थावर, जो वन में घूमता हो वनचर, जो इस लोक से बाहर की बात हो अलौकिक, जो धन का दुरुपयोग करता है अपव्ययी, जो कानून के विरुद्ध हो अवैध, जो कानून के अनुसार हो वैध, जो पहले न पढ़ा हो अपठित, जो आँखों के सामने हो अप्रत्यक्ष, जो आँखों के सामने हो प्रत्यक्ष, जो दो भाषाएँ जानता हो दुभाषिया, जो धर्म का काम करे धर्मात्मा, जो अभी अभी पैदा हुआ हो नवजात, जो कठिनाई से प्राप्त हो दुर्लभ, जो स्वयं पैदा हुआ हो स्वयंभू, जो शरण में आया हो शरणागत, जो क्षमा करने के योग्य हो क्षम्य, जो बहुत समय कर ठहरे चिरस्थायी, जो उच्च कुल में उत्पन्न हुआ हो कुलीन, जो कभी नष्ट न हो अनश्वर, जो उदार न हो अनुदार, जो चित्र बनाता हो चित्रकार, जो बूढ़ा न हो अजर, जो नहीं हो सकता असंभव, जो हो सकता संभव, जो आमिष या मांस नहीं खाता निरामिष, जो पहरा देता है प्रहरी, जो दूसरों पर अत्याचार करे अत्याचारी, जो किसी पक्ष में न हो तटस्थ, जो कभी न मरे अमर, जो कहा न जा सके अकथनीय, जो गिना न जा सके अगणित, जो थोड़ी देर पहले पैदा हुआ हो नवजात, जो जन्म से अंधा हो जन्मांध, जो किए गए उपकारों को जानता या मानता है कृतज्ञ, जो किए गए उपकारों को नहीं मानता है कृतघ्न, जो टुकड़े टुकड़े हो गया हो खंडित, जो क्षमा के योग्य हो क्षम्य, जो सब जगह व्याप्त हो सर्वव्यापक, जो परिचित न हो अपरिचित, जो सब कुछ जानता है सर्वज्ञ, जो किसी की ओर से है प्रतिनिधि, जो बहुत जानता है बहुज्ञ, जो स्त्री कविता लिखती है कवयित्री, जो पुरुष कविता रचता है कवि, जो शत्रु की हत्या करता है शत्रुघ्न, जो मांस का आहार करता है मांसाहारी, जो शाक का आहार करता है शाकाहारी, जो फल का आहार करता है फलाहारी, जो विज्ञान जानता है वैज्ञानिक, जो व्याकरण जानता है व्याकरण, जो लोक लोक में संभव न हो अलौकिक, जो स्वार्थ या अपनी ही भलाई चाहता है स्वार्थी, जो परमार्थ दूसरों की भलाई चाहता है परमार्थी, जो देखने में प्रिय लगता है प्रियदर्शी, जो आसानी से लब्ध है सुलभ, जो दूसरों के अधीन है पराधीन, जो मन को हर ले मनोहर, जो धर्म करता है धर्मात्मा, जो सांप पकड़ता है सपेरा, जो पीने योग्य हो पेय, जो नाचता है नृत्यकार या नर्तक, जो अभिनय करता है अभिनेता, जो कुछ नहीं जानता है अज्ञ, जो आगे की बात सोचता है अग्रशोची, जो नया आया हुआ हो नवा नवागंतुक, जो भू के गर्भ का हाल जानता हो भूगर्भवेत्ता, जो कहा न जा सके अकथनीय, जो भू को धारण करता है भूधर, जो सर्वशक्ति संपत्र है सर्वशक्तिमान, जो कृतव जो कर्तव्य से च्युत हो गया है कर्तव्यच्युत, जो वर्णन के अतीत है वर्णनातीत, जो स्त्री सूर्य भी न देख सके असूर्यमपाश्या, जो अत्यंत कष्ट से निवारित किया जा सके दुर्निवार, जो आग्रह सत्य हो सत्याग्रह, जो मुकदमा दायर करता है वादी, जो घोड़े का आरोही है अश्वारोही, जो संगीत जानता है संगीतज्ञ, जो कला जानता है या कला की रचना करता है कलाकार, जो सरों में जन्मता है सरसिज, जो अच्छे कुल में उत्पन्न हुआ है कुलीन, जो सब में व्याप्त है सर्वव्यापी, जो किसी की ओर से है प्रतिनिधि, जो मुकदमा लड़ता रहता है मुकदमेबाज, जो देने योग्य है देय, जो देखा नहीं जा सकता अदृश्य, जो वचन से परे हो वचनातीत, जो कहा गया है कथित, जो स्त्री के वशीभूत या उसके स्वभाव का है स्त्रीण, जो बहुत बोलता है वाचाल, जो स्त्री अभिनय करे अभिनेत्री, जो पुरुष अभिनय करे अभिनेता, जो दूसरे से ईर्ष्या करता है ईर्ष्यालु, जो शत्रु की हत्या करता है शत्रुघ्न, जो पिता की हत्या कर चुका है पितृहंता, जो माता की हत्या कर चुका है मातृहंता, जो अपनी हत्या करता है आत्मघाती, जो पर के अधीन है पराधीन, जो देखने में प्रिय लगता है प्रियदर्शी, जो नभ या आकाश में चलता है नभचर या खेचर, जो द्वार का पालन या रक्षा करता है द्वारपाल, जो शास्त्र जानता है शास्त्रज्ञ, जो कोई वस्तु वहन करता है वाहक, जो जहाज़ युद्ध का है युद्धपोत, जो चक्र धारण करता है चक्रधर, जो नष्ट होने वाला है नश्वर नश्वर, जो सबको समान भाव से देखे समदर्शी, जो भेदा या तोड़ा ना जा सके अभेद्य, जो कठिनाई से भेदा या तोड़ा जा सके दुर्भेद्य, जो मापा न जा सके अपरिमेय, जो प्रमेय न हो अप्रमेय, जो इच्छा के अधीन है इच्छाधीन, जो दूसरे के स्थान पर स्थायी रूप से काम करे स्थानापात्र, जो विधि या कानून के विरुद्ध है अवैध या गैरकानूनी, जो लोक में संभव न हो अलौकिक, जो मन को हर ले मनोहर, जो अनुकरण करने योग्य हो अनुकरणीय, जो दायर मुकदमे का प्रतिवाद बचाव या काट करे प्रतिवादी, जो राजगद्दी का अधिकारी हो युवराज, जो धर्माचरण करता है धर्मात्मा, जो पुस्तकों की आलोचना या समीक्षा करता है आलोचक या समीक्षक, जो व्याख्या करता है व्याख्याता, जो सांप पकड़ता और उसका खेल करता है सपेरा, जो मोक्ष चाहता हो मुमुक्षु, जो स्मरण रखने योग्य है स्मरणीय, जो पांचाल देश की है पांचाली, जो किसी का पक्ष न ले निष्पक्ष, जो यान या सवारी जल में चलता है जलयान, जो पुरुष लोहे की तरह बलिष्ठ है लोह पुरुष, जो खाया न जा सके अखाद्य, जो सबके आगे रहता हो अग्रणी, जो नेत्रों से दिखाई न दे अगोचर, जो खाली न जाए अचूक, जो अपना अपने स्थान या स्थिति से अलग न किया जा सके अच्युत, जो छूने योग्य न हो अछूत, जो छुआ न गया हो अछूता, जो बूढ़ा न हो अजर, जो न जाना गया हो अज्ञात, जो अपनी बात से न टले अटल, जो अपनी जगह से न डिगे अडिग, जो सबके मन की जनता हो अंतर्यामी, जो बीत गया है अतीत, जो दबाया ना जा सके अदम्य, जो देखा ना जा सके अदृश्य, जो देखने योग्य न हो अदृश्यनीय, जो पहले न देखा गया हो अदृष्टपूर्व, जो किसी विशेष समय तक की लागू हो अध्यादेश, जो परीक्षा में जो परीक्षा में उत्तीर्ण हुआ हो अनुत्तीर्ण, जो मापा ना जा सके अपरिमेय, जो आँखों के सामने हो सामने न हो अप्रत्यक्ष, जो पूरा या भरा हुआ न हो अपूर्ण, जो किसी की ओर मुँह किए हुए हो अभिमुख, जो कभी मृत्यु को प्राप्त न हो अमर, जो काव्य संगीत आदि का रस न ले अरसिक, जो इस लोक का न हो अलौकिक, जो ठीक न किया जा सके असाध्य, जो शोक करने योग्य नहीं है अशोच्य, जो स्त्री सूर्य को भी न देख सके असूर्यम पश्या, जो विधान या नियम के विरुद्ध हो असंवैधानिक, जो पहले कभी न हुआ हो अभूतपूर्व, जो सदा से चलता आ रहा है अनवरत, जो आगे की न सोचता हो अदूरदर्शी, जो समय पर न हो असामयिक, जो दिया न जा सके अदेय, जो मानव के योग्य न हो अमानुषिक, जो हिसाब किताब की जांच करता हो अंकेक्षक, जो पहले कभी घटित न हुआ हो अघटित, जो पहले कभी नहीं सुना गया अश्रुतपूर्व, जो जन्म लेते ही गिर या मर गया हो अदंडपात, जो आलोचना के योग्य हो आलोच्य, जो इंद्रियों के ज्ञान के बाहर है इंद्रियातीत, जो छाती के बल चलता है उदग और सर्प, जो धरती फोड़कर जन्मता है उद्भिज, जो उद्धार करता है उद्धारक, जो किसी नियम को न माने उच्छृंखल, जो भूमि उपजाऊ हो उर्वरा, जो दिन में एक बार भोजन करता है एकाहारी, जो अपनी इच्छा पर निर्भर हो ऐच्छिक, जो कान को कटु लगे कर्णकटु, जो कटु बोलता है कटुभाषी, जो कष्ट को सहन कर सके कष्ट सहिष्णु, जो काम से जी चुराता है कामचोर, जो कर्तव्य से च्युत हो गया है कर्तव्यच्युत, जो पुरुष कविता रचता है कवि, जो स्त्री कविता रचती है कवित्री, जो कल्पना से परे हो कल्पनातीत, जो केंद्र की ओर उन्मुख होता है केंद्राभिमुख, जो सदैव हाथ में खड़ग लिए रहता हो खड़गहस्त, जो गाँव से संबंधित हो ग्रामीण, जो कठिनाइयों से पचता है गरिष्ठ या गुरुपक, जो गिरी को धारण करता हो गिरधारी, जो छिपाने योग्य हो गोपनीय, जो चक्र धारण करता है चक्रधारी, जो चंद्र धारण करता है चंद्रधारी, जो चिरकाल तक बना रहे चिरस्थायी, जो चर्चा का विषय हो चर्चित, जो अपने स्थान से डिग गया हो च्युत, जो जरायु से जन्मता है जरायुज, जो यान या जल में रह चलता हो जलयान, जो तर्क योग्य हो तार्किक, जो तर्क के आधार पर सही सिद्ध हो तर्क संगत, जो तीन गुणों सत्व रज व तम से परे हो त्रिगुणातीत, जो दर्शन शास्त्र का ज्ञाता हो दार्शनिक, जो द्वार का पालन करता है द्वारपाल, जो मुश्किल से प्राप्त हो दुष्प्राप्य, जो विलंब या टाल मटोल से काम करे दीर्घसूत्री, जो वस्तु दूसरे के यहाँ रखी हो धरोहर, जो एक अक्षर भी न जानता हो निरक्षर, जो तेजहीन हो निस्तेज, जो अपने लाभ या स्वार्थ का ध्यान न रखता हो निस्वार्थ, जो कामना रहित हो निष्काम, जो चिंता से रहित हो निश्चिंत, जो उत्तर न दे सके निरुत्तर, जो न्याय जान जानता हो न्यायिक, जो अति या लघु नहीं है नाति लघु, जो बहुत या बड़ा नहीं है नाति दीर्घ, जो नृत्य करता है नृत्यकार, जो नीचे लिखा गया है निम्नलिखित, जो दृष्टि के क्षेत्र से परे हो परोक्ष, जो परायों का अर्थ चाहता है परमार्थी, जो अपने पथ से भटक गया हो पथभ्रष्ट, जो दूसरों का भला चाहने वाला हो परार्थी, जो दूसरों का उपचार करने वाला हो परोपकारी, जो पृथ्वी से संबंधित हो पार्थिव, जो पिंड से जन्मता है पिंडज, जो उक्ति बार बार कही जाए पुनरुक्ति, जो किसी का प्रतिनिधित्व किसी की जगह काम करता है प्रतिनिधि, जो शीघ्र किसी बात या युक्ति को सोच ले प्रत्युत्पन्नमति, जो प्रणाम करने योग्य हो प्रणम्य, जो मुकदमे का प्रतिवाद करे प्रतिवादी, जो पहरा देने वाला हो प्रहरी, जो पूछने योग्य है प्रष्टव्य, जो प्रिय बोलता हो प्रियवादी, जो दूसरे के अधीन हो पराधीन, जो प्रशंसा के योग्य हो प्रशंसनीय, जो अपने मातृभूमि छोड़ विदेश में रहता हो प्रवासी, जो केवल फल खाकर निर्वाह करता हो फलाहारी। फ्रेंड्स, आज के लिए सिर्फ इतना ही। आगे के शब्द हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। धन्यवाद।